karela बनाने का ये नया और यूनिक तरीका आपको बिल्कुल हैरान कर देगा। इस तरह करेले बनाने से करेले बनेंगे हमारे बहुत ही tasty, बहुत ज़बरदस्त और साथ में होगी टाइम की बचत और ईंधन की बचत। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। इस करेले की रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम करेले लिए हैं जो कि मीडियम साइज़ के हैं और इनका हम हेड और टेल निकाल देंगे और इनको हल्का हल्का छीलेंगे। बहुत ज़्यादा हम नहीं इसको छीलेंगे, हल्का सा। तो पहले मैं चाकू की मदद से निकाल रही थी, फिर मैंने ऐसे पीलर ले लिया और उसकी मदद से इनके छिलके निकाल दिए। छिलकों को हम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे, इनका भी हम इस्तेमाल करेंगे। तो एक प्लेट में मैंने ये सारी चीज़ें रख ली हैं और साथ में करेले में हम चीरा लगा देंगे। तो इसके अंदर का जो पल्प और सीड्स हैं उसको भी हम निकाल लेंगे, उनका भी हम इस्तेमाल करने वाले हैं, कुछ भी नहीं वेस्ट करेंगे। तो अब मैंने लिया है एक चम्मच नमक और सभी चीज़ों में नमक डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से मसाज करेंगे करेलों में। नमक लगाने से करेलों की कड़वाहट काफ़ी हद तक कम हो जाती है और इनको हम 10 मिनट तक करीब ऐसे ही रेस्ट करने देंगे। तो ये काम तो हो गया, अब चलिए तैयार करते हैं बहुत ही मज़ेदार और हमारे tasty सा मसाला। उस एक छोटा चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच ज़ीरा, एक छोटा चम्मच मोटी सौंफ, तीन सूखी मिर्चें, दो इलायची। इनको हम करीब आधा मिनट तक भूनेंगे मीडियम लो फ्लेम पर। पैन गरम था और इसके बाद इसमें डाल देंगे हम काजू। तो आठ नौ काजू हैं, काजू से बढ़िया सा हमारा टेस्ट आएगा करेले में और साथ ही कड़वाहट भी कम होगी। तो बस अब इसको ठंडा होने रख देंगे और जैसे ये ठंडा हो जाएगा हम इसका फाइन सा पाउडर तैयार कर लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके। तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर किया करिए, इससे हमें बहुत हेल्प मिलती है। और अब ये देखिए हमारा पाउडर हो गया है तैयार। तो इसको मैं निकाल करके अलग रख लेती हूँ और अब हम दूसरा मसाला भी तैयार करेंगे। तो वो है हरा मसाला। उसके लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं छः सात लहसुन की कलियाँ, दो छोटी हरी मिर्च, पुदीना है एक चौथाई कप और एक कप हरा धनिया। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही tasty करेले बनने जा रहे हैं ये। और थोड़ा सा पानी डाल देंगे, पेस्ट तैयार कर लेंगे इसका भी। तो यहाँ पर मसाला हो गया तैयार। और अब करेले को नमक लगाए हुए दस मिनट हो गए हैं। अब हम इनको अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। इसको निचोड़ देंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा नमक और कड़वाहट है दोनों ही निकल जाए। इस तरह करने के बाद भी करेलों में हल्का सा नमक बचा रह जाता है। तो अब हम आगे नमक सोच के डालेंगे और छिलके और बीजे भी मैंने इसी तरह से धो लिए और इनको अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। तो जो हार्ड वाले बीजे थे उनको मैंने हटा दिया है और एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल लेकर के गरम कर लिया। तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद उसमें एक मीडियम कटी हुई प्याज डाली। प्याज को हल्का सा ही फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। और अब इसमें डाल देंगे छिलके और बीजे और इसके साथ भी अब हम इसको भून लेंगे। तो करीब एक मिनट तक भूनेंगे।
और अब डाल देंगे हरा मसाला। पानी डाल देंगे साथ में और आंच को कर देंगे धीमा। तो अब यहीं से हमारी स्पेशल ट्रिक शुरू होती है इस करेले को बनाने की। तो सबसे पहले मैंने एक साफ़ कटोरी ली है और उसको कटोरी को बीच में रख दिया है सेंटर पे और इसके ऊपर हम डाल देंगे पानी। कटोरी में भरेंगे पानी और ऊपर एक स्टैंड, कोई आप जाली ले सकते हैं या इस तरह का स्टैंड बिल्कुल साफ़ करा हुआ उसको ले लेंगे और उसके ऊपर इस तरह से करेले लगा देंगे। तो इस तरह से जब हम इनको पकाएंगे तो हमारे मसाले के साथ-साथ करेले भी सॉफ्ट हो जाएंगे और पक जाएंगे। तो एक ही टाइम में दो चीज़ें हो जाएंगी, अलग से बर्तन नहीं गंदे करना, अलग से आपको गैस नहीं खर्चा करना और इस तरह से हम करेले बहुत आसानी से बना लेंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं स्टीम में पकते हुए, अब हम इनको पलट देते हैं। अभी करेले थोड़े से सॉफ्ट हुए हैं, अभी हमें थोड़ा और गलाना है, मसाला भी अभी कच्चा है। और अब पूरे दस मिनट हो गए हैं, अब ढक्कन खोला मैंने। अब करेले करीब सिक्सटी परसेंट तक गल चुके हैं, तो इनको हम निकाल लेंगे। और बीच में मुझे पानी कम लग रहा था मसाले में, मैं थोड़ा सा पानी और छिड़क दिया था, तो आप देख लीजिएगा, ज़रूर चेक करिएगा, नहीं तो मसाला जल सकता है। और अब ये स्टैंड और कटोरी दोनों हम हटा देंगे और कटोरी में पानी गर्म हो गया अच्छी तरह से और इसको डाल देंगे ज़रूरत के हिसाब से, क्योंकि अभी हमें दूसरा जो मसाला भी हमने तैयार किया है अपना, उसको भी इसमें डाल करके भूनना है। तो है ना बहुत ही स्मार्ट सी ट्रिक, ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत आसानी से आपके भी करेले बन जाएंगे इस तरह से बनाएंगे तो। और ये जो मसाला था उसको भी डाल देंगे, साथ में डालेंगे नमक और अमचूर पाउडर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होता है करेले का। डाल करके अच्छी तरह से मिला देंगे। हरा मसाला हमारा बहुत अच्छी तरह से पक चुका है और ये वाला मसाला भी भुना हुआ था, तो अब इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा पानी डालेंगे और धीमी आंच करके इसको रख देंगे पकने के लिए करीब पाँच मिनट के लिए, ताकि अच्छी तरह से मसाले हमारे पक जाएं और एक अच्छा सा टेस्ट डेवलप हो जाए। तो अब ये हरा मसाला है, इसको थोड़ा सा कलर इन्हांस करने के लिए मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और उसको भी मिला देंगे और बस पाँच मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे धीमी आंच पर। तो इधर अब करेले थोड़े से ठंडे हो गए हैं, इनको मैं बीच से काट लेती हूँ। तो बिना भरे हुए भरवा करेले का टेस्ट मिलेगा आपको इस करेले में। और यहाँ पर पैन में मैंने थोड़ा तेल गरम किया और इन करेलों को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। काटने से मसाला इनके अंदर तक चला जाएगा और हमें भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और तो गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको फ्राई करेंगे। तो अगर करेले कच्चे हो गए हैं, रह गए हैं, तो आप अभी इसी स्टेज पर इनको अच्छी तरह से गला सकते हैं। तो धीमी आंच करके मैंने इनको अच्छी तरह से पका लिया है। तो अब बिल्कुल करेले हमारे गोल्डन हो गए हैं। अब ये मसाला भी यहाँ पर तैयार है और इन करेलों को हम इस पे मसाले में डालेंगे। अब और अब इस मसाले के साथ हम इसको अच्छी तरह से भूनेंगे। यहाँ पर मैं ड्राई क-, karela मसाला बना रही हूँ, तो अगर आप चाहते हैं ग्रेवी वाला तो आप फिर ग्रेवी वाला बना सकते हैं, थोड़ा सा पानी डाल करके। और मैंने अच्छी तरह से इसको भून लिया और अब ये हमारा हरियाली karela बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है, जो कि बहुत ही tasty बना है, बहुत ही डिफरेंट टेस्ट है। और बनाने में भी आपने देखा कितनी आसानी से हमने बना लिया इसको। तो उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आई होगी। जर्नी में ले जाने के लिए ये रेसिपी बहुत ही अच्छी है, ज़रूर बनाइएगा।